पाकिस्तान के लिए warning आई है।
मैं उस जगह से बोल रहा हूं जहां आतंक के आकाओं को मेरी आवाज सीधे सुनाई पड़ रही है। मैं आतंकवाद के इन सरपरस्तों को कहना चाहता हूं कि उनके नापाक मंसूबे कभी कामयाब नहीं होंगे।
भारत छब्बीस जुलाई को जो है वो मनाने जा रहा है, जो सक्सेस उन्हें मिली थी कारगिल में, जो वो कारगिल निवास करके एक मनाया करते हैं।
कि हमारी सिर्फ तकरीबन 527 कैजुअलिटीज हुई हैं। जहां तक पाकिस्तान का सवाल है, नवाज शरीफ खुद बोलते हैं कि तीन से चार हजार तक कैजुअलिटीज हुई थी और शुरू में तो उन्होंने अपनी बॉर्डर्स एक्सेप्ट नहीं करी।
ये औकातें हैं हमारी।
पाकिस्तान के लोग जो हैं वो अब अगर दस लोगों से पूछे तो उनमें से आठ जो हैं वो कारगिल वॉर को ब्लंडर ही बताते हैं पाकिस्तान का।
कारगिल हार रहे हैं हम, मैं आपको पाकिस्तानी इंटरव्यूज दिखा दूंगी।
जब हम कारगिल पे कब्जा कर लिया था तो कश्मीर किसका था? पाकिस्तान का था।
प्रेसिडेंट क्लिंटन ने नवाज शरीफ को डांटा कि ये क्या किया आप लोगों ने।
हमारा बड़ा नुकसान हुआ, जानी नुकसान हुआ। हमने केटर नहीं किया था, जो लोग ऊपर बैठे थे सप्लाईज नहीं पहुंचा सके थे। हमारा ख्याल ही नहीं था इंडिया तो बोफर्स गन लेके आ गया, एयरफोर्स लेके आ गया। उनका ख्याल था कि थोड़े से होगा, तो ये तो बड़ी फ्लॉड अजम्पशंस थी।
इससे जो पाकिस्तान को लॉन्ग टर्म नुकसान हुआ है वो आज तक हमारे साथ चल रहा है।
पाकिस्तान के लिए एक बड़ी ही सख्त धमकी भेजी है, पाकिस्तान को वार्न किया है और जिन अल्फाज में पाकिस्तान को warning दी गई है इंडिया के प्राइम मिनिस्टर Narendra Modi साहब की तरफ से, वो मैं आपको उन्हीं की आवाज़ में सुनवाऊंगी और उन्हीं के आवाज़ में, उन्हीं के अल्फाज में बताऊंगी भी। और सिर्फ यही नहीं, जैसा मैंने कहा कि आप अपनी सीट बेल्ट्स बांध लीजिए, ज़रा आज हम बात करेंगे कारगिल वॉर पर। बहुत सी बातें की जाती हैं, सबसे ज़्यादा बड़ी बात जो की जाती है, जो कि पाकिस्तान की अपनी अथॉरिटीज़ करती हैं, और वो ये कहती हैं कि ये जनरल मुशर्रफ का पाकिस्तान का एक बिगेस्ट ब्लंडर था कारगिल वॉर। भारत इस दिन अपनी जीत मनाता है और जो उसने विक्ट्री हासिल की इस जंग में, उसको उसके ऊपर वो दिन मनाते हुए आ, मोदी साहब ने जो कहा है, उनका कहना ये था कि Pakistan has failed in all its nefarious attempts in the past, लेकिन पाकिस्तान ने तारीख से सबक हासिल नहीं किया। मोदी साहब का कहना था कि पाकिस्तान ने हिस्ट्री से कोई लेसन लर्न नहीं किया और अभी तक वही हरकतें जारी हैं।
उन्होंने एक तरीके से ये कह दिया है कि अब करके दिखाओ। मोदी साहब की जो स्पीच का जो क्रक्स मुझे पता चला है <laughs> वो ये है कि उन्होंने कहा कि हुन करके दिखाओ, अब करके दिखाओ, आप बताते हैं तुम्हें। और साथ में उनका कहना था कि Pakistan has not learn anything from its history, it is trying to keep itself relevant with the help of terrorism and proxy war. और फिर उन्होंने कहा कि today I am speaking from a space, from a place where the masters of terror can hear my voice directly. I want to tell these patrons of terrorism that their nefarious intentions will never succeed. Our soldiers will crush terrorism with full force and enemy will be given a. आप सोच सकते हैं, ठीक है, जो उन्होंने कहा कि दुश्मन को जो है वो मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को बार-बार मुंह की खानी पड़ी। ये जो बात वो कर रहे थे वो उन्होंने बात की है जंगों की। देखिए पाकिस्तान के अंदर और जितने आप अथॉरिटीज़, स्कॉलर्स उठाकर आप उनसे जब भी बात करते हैं, आप जब किताबें पढ़ते हैं, पाकिस्तान के अपने अंदर की स्कॉलर्स की लिखी हुई किताबें, पाकिस्तान के अपने जनरल्स की लिखी हुई किताबें, अपने कर्नल्स की लिखी हुई किताबें, और ये मैं ऐसे ही नहीं कह रही, अभी आपको मैं बताऊंगी <laughs> कि कौन से कर्नल जनरल ने क्या कहा है।
एक तरफ वाजपेयी साहब को वेलकम कर रहे हैं और दूसरी तरफ हम जंग की तरफ जा रहे हैं तकरीबन। और बल्कि मुझे याद है डिफेंस सेक्रेटरी ने ब्रीफिंग दी थी कैबिनेट को, जनरल इफ्तिखार अली ख़ान, तो उन्होंने कहा था कि ये बड़ा गलत हुआ है और ये नहीं होना चाहिए था।
आप प्राइम मिनिस्टर के बहुत करीब थे उन दिनों। प्राइम मिनिस्टर ने आपसे कुछ शेयर किया कि उनको कैसा महसूस हुआ?
शौक भी था और एक मायूसी भी थी कि एक हम एक डगर पर जा रहे थे मुज़ाकरात के, एक एक प्रोसेस शुरू हुआ था और हिंदुस्तान का वज़ीर आज़म आपके मुल्क ख़ुद चल के आया और एक नई सिचुएशन, न्यूक्लियर पावर्स थे, तो उसके बाद सडनली ये हम एक नए बड़े इतने बड़े बुहरान में फंस गए हैं जिसका नताइज हम कंट्रोल नहीं कर सकते।
दबाव कितना था?
दबाव तो इंटरनेशनल था बेसिकली। हमारे nerves were strong, we were a nuclear power, हमें पता था और हमें पता था कि क्या रेड लाइंस हैं, कि हिंदुस्तान वो रेड लाइंस क्रॉस नहीं करेगा, कि मुकम्मल कन्वेंशनल वॉर नहीं होगी।
क्या ऐसी बात हुई कि पाकिस्तान के जो न्यूक्लियर वेपन्स हैं उनको मोबिलाइज़ किया जाए?
No, not at all, absolutely not. Nuclear factor did not come into play. या किसी ने सोचा भी उसका हो कि ये, पहले तो बात है कि अभी तो जंग ही नहीं शुरू हुई थी, अभी तो स्कर्मिशेस हो रही थी, क्लैशेस हो रहे थे बॉर्डर पे, तो हिंदुस्तान पाकिस्तान की जंग तो कोई नहीं थी, तो न्यूक्लियर का तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि किसी भी सिचुएशन में सोचा जाए। और ये बात दोनों तरफ से थी।
जुलाई 1999 में नवाज़ शरीफ जो हैं वो यूएस गए। अमेरिका जाने से पहले उनकी अपनी कैबिनेट के साथ कोई मुशावरत हुई?
नहीं, मुझे सिर्फ इंटीमेशन आई, मैं उस वक्त जब वो जा रहे थे, मैं उस वक्त अपने फैमिली के साथ नथिया गली में था।
समझा जाता है बहुत एब्रप्टली सब कुछ हो गया और वो अचानक से चले गए।
तैयारी हो रही थी और अगर आपको याद होगा कि उससे पहले भी जी एच क्यू का राब्ता था विद द अमेरिकन्स, ये उनकी आशीर्वाद के साथ गए थे। जनरल मुशर्रफ उनको सी ऑफ करने आए।
नवाज शरीफ यहाँ से गए तो क्या कुछ बातें ऐसी थीं जो तय की गई थीं कि जो जाके उन्हें करनी थी पाकिस्तान के बिहाफ पे और नहीं की गई?
ये मेरे ख्याल में वो उस लेवल पर हुई होंगी उनकी आर्मी चीफ के साथ जो मुलाकात थी, क्योंकि basically it was a military issue. और अब ये इशू था कि चूँकि अब eyeball to eyeball confrontation का ख़तरा था, तो उनकी आपस में मुशावरत जो भी हुई उस लेवल पर हुई।
मुशर्रफ ये कहते हैं कि एक बहुत ही जीती हुई किस्म की जंग या सिचुएशन थी, लेकिन सियासी क़यादत की कमज़ोरी की वजह से वो शिकस्त में तब्दील हो गई।
नहीं, मैं इस अजम्पशन से एग्री नहीं करता, बल्कि मैं समझता हूँ कि हमारा कारगिल में हमने वही गलती की जो 1965 में हमने गलती की थी कि इंस्टीट्यूशनलाइज्ड डिसीजन मेकिंग हमारे यहाँ नहीं है, कि इदारती फैसला करना मशावरत के साथ और फिर इत्तफाक राय होता है, फिर आगे लेके चलते हैं। 65 वॉर में भी 12 डिवीज़न है मरी में, 4-5 लोग थे उधर, अयूब खान साहब थे, और वही इधर भी हुआ, 3-4 लोग थे, फैसला कर लिया। और अजम्पशन भी वही थी। 65 वॉर की जो अजम्पशन थी वो आपने 1999 में वही दोहराई कि हम जो मर्जी करेंगे हिंदुस्तान उसका रिएक्शन उस तरह नहीं होगा।
आपको लगता है कि जो कश्मीर पे पाकिस्तान का स्टांस था उसे नुकसान पहुंचा का?
यस, कश्मीर को मुंसलिक हो गया दहशतगर्दी के साथ, आ, हिंदुस्तान ने अमेरिका से कुर्बत बना ली और अमेरिका की टिल्ट होगी टुवर्ड्स इंडिया, वो टिल्ट वहाँ से शुरू होती कारगिल से। और इधर अपने सबसे बड़ी बात है, what is the most important thing, loss of lives. हमारा बड़ा नुकसान हुआ, जानी नुकसान हुआ। हमने केटर नहीं किया था, जो लोग ऊपर बैठे थे सप्लाईज नहीं पहुंचा सके थे। हमारा ख्याल ही नहीं था इंडिया तो बोफर्स गन लेके आ गया, एयरफोर्स लेके आ गया, उनका ख्याल था कि थोड़े से होगा, तो ये तो बड़ी फ्लॉड अजम्पशंस थी।
उन किताबों में ये बात कही जाती है कि ये जनरल मुशर्रफ ने जो कदम उठाया था और जो बिगेस्ट ब्लंडर किया था तारीख का, उसने बहुत नुकसान पहुंचाया है पाकिस्तान को।